नमस्कार, स्वागत है आप सबका kundli tv के इस खास कार्यक्रम में, जहां मैं ज्योति शर्मा लेकर आई हूं आप सबके लिए दिलचस्प जानकारी। चार धाम के कपाट खुल चुके हैं, लेकिन व्यवस्था तो देखो, कपाट खुले हैं मगर हम जा नहीं सकते और इस वजह से कई भक्त निराश भी हैं। परंतु अब निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर लाए हैं। दरअसल प्रदेश सरकार इन मंदिरों के ऑनलाइन दर्शन की व्यवस्था शुरू करवाने जा रही है, जिसकी जिम्मेदारी राज्य सरकार ने देवस्थानम बोर्ड को सौंप दी है। उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र रावत ने बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर की वेबसाइट को नए क्लेवर में लॉन्च करने के लिए कहा है। नई वेबसाइट पर उत्तराखंड के चारों धामों के गर्भगृह के अतिरिक्त बाहरी हिस्सों के लाइव दर्शन भी किए जा सकेंगे। ऑनलाइन पूजा, बुकिंग और दान देने की सुविधा भी वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी। बद्रीनाथ केदारनाथ के साथ ही गंगोत्री, यमुनोत्री, पंचबद्री, पंच केदार, पंचप्रयाग और आसपास के इक्यावन मंदिरों से जुड़ी मान्यताएं, कथाएं और परंपराएं, यहाँ का नक्शा, धर्मशालाओं की जानकारी भी साइट पर उपलब्ध रहेगी। भक्तों को ऑनलाइन दर्शन करवाने के लिए सीएम ने देवस्थानम बोर्ड के लिए 10 करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। अब से बोर्ड का एक अलग अकाउंट होगा। पूर्व में संचालित बद्री केदार मंदिर समिति की बची राशि भी इसी बोर्ड को ट्रांसफर की जाएगी। यही नहीं, बद्री केदार मंदिर समिति के कर्मचारियों को भी उत्तराखंड चारधाम देवस्थानम प्रबंधन में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। यहाँ के मंदिरों से जुड़ी प्राचीन पांडुलिपियाँ, मूर्तियाँ और अन्य ऐतिहासिक महत्व की सामग्रियों के लिए संग्रहालय बना लिया गया है। जिस तरह से अब तक बोर्ड को दान देने वाले दानदाताओं को कर मुक्ति प्रमाण पत्र अस्सी जी दिया जाता था, ये आगे भी दिया जाएगा। इसके अलावा आपको बता दें कि देहरादून में 22 मई को मुख्यमंत्री आवास पर उत्तराखंड चारधाम देवस्थानम बोर्ड की पहली बैठक हुई थी। बैठक में तय हुआ कि जो लोग लॉकडाउन के कारण दर्शन को नहीं आ पा रहे और मंदिर के दर्शन करना चाहते हैं तो उन्हें ऑनलाइन दर्शन करवाए जाएंगे। गर्भगृह को छोड़कर बाकी मंदिर परिसर, आसपास के इलाकों के दर्शन भी करवाए जाएंगे। एक ऐप तैयार होगा जिसमें श्रद्धालुओं को एक तय समय दिया जाएगा, जिसमें वो लाइव ऑडियो के माध्यम से अपनी ओर से कराई जाने वाली पूजा को सुन सकेंगे। पूरी प्रक्रिया में धार्मिक मान्यताओं का पूरा ख्याल रखा जाएगा। तो आखिर में हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि अपने घरों पर रहिए, सुरक्षित रहिए, अपने घरों पर रहकर ही पूजा अर्चना कीजिए और हम उम्मीद करते हैं कि आप सबकी पूजा अर्चना रंग लाएगी और आपकी सभी तमाम तरह की जो मनोकामनाएं हैं वो पूरी होंगी। तो इसी तरह की और भी जानकारी के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल kundli tv से। धन्यवाद।
और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।